смузy हेलो'' ‎बर्ट्रेश नवर्प्रेश ड्वलपर बनना है तो आपकी रिवडप्रेश ड्व्लप्मेंट का रूड मैप क्या होना चाहिए बहुत सारा आज दिमांड है कि मुझे एक रिवडप्रेश ड्वलपर बनना है अब WordPress developer करता क्या है, WordPress developer का काम होता है website बनाना WordPress एक content management system है, यह आपको option देता है कि आप digitally content manage कर सकते हैं website पे WordPress developer में भी दो types के developer होते हैं, एक होता है without coding, एक होता है coding करके developer अब without coding जो WordPress developer होता है, वो क्या-क्या काम कर सकता है और किस-किस type की website बना सकता है देखे वर्डप्रेस development में अगर without coding अगर आप काम करते हैं, यहाँ पे आपको coding की कोई knowledge नीची है, HTML, CSS, JavaScript नहीं आना चाहिए, आप without coding वर्डप्रेस में website बना सकते हैं, तो वर्डप्रेस में आपको यहाँ पे यह सीखना पड़ेगा कि आप वर्डप्रेस को setup कैसे करते हैं, वर्डप्रेस में आप theme कैसे use करते हैं, theme यूज करने का मतलब यह हुआ, कि आप बनी बनाई theme पे काम कैसे करते हैं, वर्डप्रेस में pages कैसे create करते हैं, pages को menus में कैसे add करते हैं, वर्डप्रेस में blog publish कैसे करते हैं, वर्डप्रेस में आप plugins पे काम कैसे करते हैं, तो main मुदा जो होता है without coding वाले बंदे का वो theme plugins को ही use करके website को बनाता है यहाँ पे आप blogging की website बना सकते हैं यहाँ पे आप e-commerce website बना सकते हैं यहाँ पे आप travel waste website बना सकते हैं without coding का मतलब यह हुआ कि यहाँ पे coding की zero knowledge है आप WordPress में without coding सारी चीज़े क्या कर सकते हैं डवलप कर सकते हैं और इसकी जो भी वीडियो का लिंग है वो आपके description में मिल जाएगा उसके लिए मैंने पार्ट बना रखा है उसको आप देखेगा without coding आप drag and drop करके WordPress डवलपर कैसे बन सकते हैं वो पूरा उसके अंदर बदा रखा है तो यहाँ पर चीज यह है कि without coding वाला बंदा बस एक stage पर जाके फसता है अगर उसको कोई ज्यादा कस्टमाइजेशन करना हुआ तो आप website तो बना लेंगे WordPress का यूज करके without coding जिसमें आप setup करना plugins इन सारी चीजों को यूज करके एक अच्छे लेवल की website डवलप कर लेंगे यहाँ पर WordPress without coding के अंदर जो main और पढ़ना पढ़ता है वो पढ़ना पढ़ता है page builders plugin कि आप Elemental का यूज कैसे करते हैं यूज करेंगे निंजा फर्म कैसे यूज करेंगे वो विदाउड कोडिंग का पार्ट है तो विदाउड कोडिंग में आपकी डिपेंडेंसी हमेशा theme और plugins के उपर रहेगी उनको यूज करके आप website के अगर सकते हैं वो भी एक अच्छे लेवल की website बना सकते हैं बस यह है कि वहाँ पर limitation है कि आप एक stage पर आके क्या हो जाएंगे रुख जाएंगे अब यह जो डवलपर है यह फिर कहां काम आते हैं एक्छली इसकी अगर कोई limitation है तो यह कहां पर काम आता है जैसे अगर आप कोई भी digital marketing agency बिजाएंगे तो simple सा logic होता है कि landing pages बनते हैं जैसे अगर म इसी website से लेटी landing pages बनाना है कोई one page की website बनानी है कोई multi page की website भी बनानी है तो आप wordpress development को यूज कर सकते हैं without coding यहां पे आपको आपको क्या आना चाहिए wordpress का यूज करके आप coding करके भी website बना सकते हैं बर coding के लिए पहले से आपको किस किस चीज की coding होनी आनी चाहिए जैसे आपको html आना चाहिए आपको css आना चाहिए आपको java script आना चाहिए यह front end की बात कर रहा हूं आपको frameworks भी आने चाहिए जैसे bootstrap आना चाहिए यह designing के लिए काम आएंगे back end में आपको PHP और my school आना चाहिए तब आप wordpress development को coding की site सो सकते हैं अप coding के अंदर आप क्या क्या कर सकते हैं जैसे मैंने बुला था हम without coding क्या करेंगे theme को use करें गी हम without coding क्या करेंगे plugin को यूज करेंगी, आप coding का यूज करके खुद की theme बिल्ड कर सकते हैं, बदा आप custom theme बना सकते हैं, WordPress जो coder होता है, वो coder क्या करता है, खुद की theme बनाता है, खुद के plugins बना सकते हैं, तो मेर मुदा यह है कि जो coding करके काम करता है WordPress developer, वो themes को बनाना सीख जाता है, वो plugins को बनाना कोडिंग करके जो बनी हुई वेबसाइट है उसमें मैं किसी भी लिवल पर अपने लॉजिक को लगा सकता हूँ अब जब थीम बनती है तो थीम के अनदर WordPress developer को क्या-क्या सीखना चीए थीम के अदर आपको बेसिक चीज आनी चीए कि वर्डप्रेस के फंक्शन्स कौन-कौन से वर्डप्रेस के, अब प्री डिफाइन्ट फंक्शन्स उसको देखना पड़ेगा, आपको PHP के फंक्शन्स की नॉलीज होनी चीए, आपको WordPress के अंदर hooks की knowledge होनी चीए, आप theme के अंदर menu bar कैसे बनाते हैं, आप visits को कैसे बनाते हैं, आप plugins को कैसे develop करेंगे, ये भी knowledge होना चीए, मतलब WordPress theme का part है, visit और menu, और plugin एक अलग part है, जिसमें आप modules develop करते हैं, तो आपको WordPress theme का अगर part करना है, तो आपको name bar, आपको widgets, आपको WordPress के पहले से बने हुए functions, उन सारी चीजों की knowledge होनी चीए, तब आप WordPress development कर सकते हैं, वो भी coding के थुरू, और without coding में तो कुछ भी नी चीए, और plugin development भी करते हैं, क्योंकि हम plugin भी क्या कर रहे हैं, डवलप करें, ये बिल्कुल code जो आला part है, वो developer के लिए, बतब pure coder के लिए है, तो plugin के लिए भी आपको WordPress के hooks पता होने चीए, कि WordPress के hooks क्या होता है, filter hooks क्या होता है, do action hooks क्या होता है, इस type के hooks पता होनी चीए, तब आप WordPress में plugin को क्या कर सकते हैं, डवलप कर सकते हैं, तो दो हिस्सों में क्यों divide किया है WordPress development को, एक हिस्सा वो है जिसमें without coding बंदा website बनाता है, एक हिस्सा वो है जिसमें coding करके wordpress में website बनाता है बंदा, जिससे वो एक अच्छे skill की website क्या गर सकता है बना सकता है, तो wordpress development road में मैंने आपको बता दिया, बहुत demand है, आज के time में अगर without coding करके भी अगर आप website बनाते हैं, तो बहुत सारी कंपनियां इसको क्या अगरते यूज करती है, बहुत सारी कंपनियों में wordpress developer की demand है, अच्छे package में demand है, अब अगर आप coding करके जाते हैं, तब तो आपके पास इसको बहुत बढ़ा है, क्योंकि wordpress developer जो है, वो theme अगर बनाना सीख जाए, और plugin बनाना सीख जाए, तो यहाँ पे package decide करता है, कि आप किस टाइप का logic सीख रहे हैं, without coding सीख रहे हैं, या coding करके logic को सीख रहे हैं, उस logic पे आप अपने आपको क्या कर सकते हैं, लेके जा सकते हैं, और जो coding करके theme development और plugin development का बाट है, वो एकदम PHP developer के लिए है, कि PHP developer कुछ advanced सोच रहा है, तो वो coding कर करके क्या कर सकता है, इन चीजों को सकता है, और without coding वाला बंदा, जिसको बिल्कुल भी interest नहीं है, coding में और इसको web developer बनना है, तो वो WordPress में without coding क्या कर सकता है, अपने आपको समझ सकता है, कि मैं उसको use करके भी website बना सकता हूं, तो अभी के पार्ट में आपको clear हो गया होगा, कि मैं WordPress developer coding और without coding करके कैसे बन सकता हूं, thank you so much guys.